सभी दोस्तों, बहुत अर्से से जो exercise चल रही थी, बहुत अर्से से जो exercise चल रही थी, कॉंवरेस पार्टी में, कॉंवरेस पार्टी का प्रेसेडिन के चुनाव की प्रक्रिया, मैं बता रहा था कि करीब दो साल से का चुनाव की एकसरसाइज पहले से शुरू हुई थी उसके बाद में कुवीद आया है और वो पूरी जो प्रोसे से थोड़े समय के लिए डी रेल हुई बाद में वाफिस उसने पिक अप किया और पिछले छे मेने के अंदर उसमें बहुत बड़ा मॉमेंटम आया सब मेंबर्स बने पूरे देश के अंदर चुनाव की प्रक्रिया के शुरू करने से पहले उसका पूरा स्ट्रक्चर तयार किया गया है जिसमें प्रदिश रिटर्निंग ओफिसर्स, आसिस्टन प्रदिश रिटर्निंग ओफिसर्स, डिस्टिक रिटर्निंग ओफिसर्स ऐसे सब पूरा स्ट्रक्चर तयार हुआ मेंबर की प्रोसेस आगे, बनाने की प्रोसेस आगे चली डेलिगेट चुने गए और डेलिगेट की उस प्रक्रिया जो है वह या आप लोग बंद करो बातचीत करने का याद तो देश में हर एक ब्लॉक के अंदर से हमारे कॉंस्टिटुशन के मुताबिक एक एक प्रदेश डेलिगेट चुना जाता है जिसको कॉंगर्स प्रेसिडेंट के इलेक्शन के अंदर वोट देने का अधिकार होता है वो डिस्टिक में भी वोट देते हैं वो प्रदेश में भी देते हैं और वो अले इंडिया प्रेसिडेंट के उसमें भी वोट देते हैं और या इसे सी के शेशन के अंदर भी वो लोग भाग लेते हैं उस परसे वो प्रक्रिया पूरी चली और इस प्रक्रिया के तहट लगवत 9,000 से 9,900 के करीब डेलिगेट पूरे देश में से चुने गए और हर एक डेलिगेट को क्योंकि उनको प्रेसिडेंट चुनने का अधिकार है वोट देने का अधिकार है उसके चुनाओं के अंदर तो कॉंसिटुशन के मुताबिक हमारे कॉंसिटुशन के मुताबिक कॉंग्रेस प्रेसिडेंट का चुनाओं करने के लिए हमने पूरा प्रोग्राम वर्किंग कमीटी के सामने पेश किया वर्किंग कमीटी ने उसको एप्रूव किया और उस हिसाब से ये पूरा कॉंग्रेस President की चुनाव का कार्य करम को उसको implement किया गया। आज का दिन पूरे देश के अंदर चुनाव का दिन था। जो डेलिगेट चुने गए थे उन्होंने सबने वोट डाले थे। करीब 9500 डेलिगेट्स ने अपने वोट डाले। करीब करीब 96% वोटिंग हुआ है। चोटे चोटे जो स्टेट है वहाँ पर जहां 25 वोटे, 22 वोटे या 30 वोटे ऐसे चोटे-चोटे जो संग प्रदे से उनमें 100% वोटिंग हुआ है। इसमें बड़े जो स्टेट है उसमें भी 95 यह सब प्रोविजनल डेटा दे रहो आपको फुल डेटा अंकल मिलेंगे। लेकिन बाइन लार्ज 90% से उपर पूलिंग सभी जगे के हुआ गया है। हमारी सबसे संतोज जनक बात यह है। कि सभी राज्यों में 36 जगा के उपर जो पूलिंग बूथ हुए स्टेट के अंदर वहां से कोई भी एड़र्स इंसिडेंस का एक भी इंसिडेंस हमारे हुआ नहीं है। यह हमारे लिए एक बहुत बड़ी एचिविमेंट है। और पॉलिटिकल पार्टी डेमोक्रेटिकली बिलकुल ओपन प्रोसेस के साथ में मीडिया के सामने सब चीज ओपन हुतेवर करते हुए। पूरी एलक्षन की प्रोसेस, संती पूर्वा इसाब से खीज निया। जो कोई ऐसा बोलता है कह के पार्टी में डेमोक्रसी नहीं है तो यह डेमोक्रसी का एक उधाहरन है। कि पार्टी में इंटर्नल डेमक्रसी क्या होती है, वो कॉंग्रेस पार्टी ने आज फिर से एक बार प्रूव करके दिया है, जो दूसरी पार्टी उससे सबक लेना चाहे तो ले सकती है. मैं आप से फिर से बता रहा हूं, कि सभी राज्यों से चुनाव के जो आंकड़े हैं अभी आ रहे हैं और आईए उसमें तीन बैलेट बॉक्स आ गए हैं हमारे पास में, एक तो दिल्ली के दो बैलेट बॉक्स अभी आके जमा करके गए हैं, दिल्ली स्टेट के, एक यहां का है, यहां पर यहां पर जो बॉत था उसके अंदर 67, 85, 87 लोगों ने मद्दान किया हैं यहां पर, जितने वरकिंग कमिटे के मेंबर थे, वो बहर से जो लोग आया थे, वो लोग आईए सेसे के बॉत के अंदर, और यातरा के अंदर का जो बॉत अलग से लगा था, पोस्टल बैलेट के इसाब से वहां पर दिया गया था, यातरा में 50 लोगों ने वहां मद्दान किया है, यातरा के अंदर राहूल जी ने भी मद्दान किया, यहां EICC के बुत में हमारी प्रेसिडेंट सौन्या गांदी जी, एक्स प्राइम मिनिस्टर शरी मनमोंसी जी, प्रियंका जी, शरी चीदंबरम जी और काफी सिनियर लीजर, सब ने यहां पर है तो पोलिंग किया है, पूरी प्रोसेस कैमेरा के सामने ओपन थी, हमने 5-7 कैमेरा मेन को एलाव किया था सुभे से ले के साम तक, और उनके सामने है तो पूरी वोट डालने की प्रक्रिया वहां पर है तो उन्होंने अपने उसमें रेकॉर्ड की गई है, और मेरे ख्यास है पहला ऐसा इंसिनेंस है जो कैमेरा के सामने फुल व्यू के साथ उनके अंदर से वोटिंग है तो डाली किये है बुत के अंदर से इतना मुझे आपके साथ में शेयर करना है फोलोर जो ओपन फोर एनीबड़ी तो आज क्रेस्टें यहां किपरियों अमद्दान नहीं करता है? ए ए ए एसीच में ऐटी सेवन थे, ऐटी सेवन लोगने मद्दान किया है मत गंड़ना का भी हुँ जो हमारे पास में है अभी हुए है कि सब बैलेट बॉक्स एक एक खर के एक बैलेट ये पूरी चादर है इसके अंदरे एक बैलेट बॉक्स के मुट डाले गए फिर उसके उपर दूसरा डाला गए तो उसको मिक्स करेंगे फिर तीसरा डालेंगे तो फिर से मिक्स करेंगे फिर चौथा डालेंगे तो फिर से मिक्स करेंगे 36 बार किसी को कोई संदे रखने की जरूर नहीं है ये सिक्रेट बैलेट है और कोई भी पिन पॉइंट नहीं कर से किसने किसको वोट दिया और कौन से स्टेट में से ज्यादा मिला और कौन से स्टेट में से कम मिला नाइन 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 वन फाइव मैं आप से बता रहा हुनुत के अंदर के नाइन अजर छह सो पांसो के करीब है और कल डेटा और भी आ जाएगा उसके अंदर इसमें हुआ क्या कि जो हमारे सेक्रेटरी दूसरे स्टेट से गए तो वो भी उसमें जो मोट डाले तो वो उसक सरथ है तो बिलकुल फिकर फिखर बिलकुल साफ हो जाएगी. या बिलकुल अज जुनाव को दिन था सो सब वोट डालने में में बुझी तो किसी ने आज कंपले नहीं किये। हमने उनको कहा जितना जितना टाइम आप अगर जो लेटर लिखने में हमको डालती उतने टाइम आप प्रचार में डालोगे तो वोट ज़्यादा मिलेगे। अपने इस के ऐलाओं से कंपर मत करिये हैं यहां पर है तो उसमें आपने जो कैनवास लिडर्स है या एक एनिडेट है उनके आदमी बाहर भी कैनवास करते हैं जिस तरह पार्लामेंट के अंदर पर प्राइम मिनिस्टर प्रेशिए के एलेक्शन में वोटा उस तरह इसलिए युसा कोई वो नहीं है, बाद नहीं है कि आप नहीं कर सकते आज, ऐसा. मेरा अनुबह तो मैं बुरा थोड़ी बताऊंगा, मेरा अनुबह बहुत अच्छा रहा, मेरे सभी साथीदारों ने जो मिलके से तो काम किया, इसी के वज़े सी पॉसिबल हो सका है, छोटे से छोटे डियारों से लेकर, एपियारों से लेकर, सब लोग लोग है तो उसमें जूटे, और आपको जानके बड़ा ताजव होगा कि जैसे कोई एक, कोई उस्व हो रहा है, इसी तरह पॉलिंग बुथ को सजाय भी गया, मंदब भी बांदे गया, चाय पानी अनास्ते की व्यवस्ता भी लोगों ने वहां पर की, क्यों भी होई उसके अंदर है तो उसमें, और बिलकुछ सजा के नंबर के साथ के अंदर बूत नंबर फलाना, पॉलिंग स्टेशन ये वगएरा, और सब लिख के तयार करके बॉड़ बॉड़ बना के, है तो वहां पर वो कह गए गए, मैं पूरा कर ले, और मुझे पूरा कर ले, ये उसके उपर, इसमें से, इसलिए हमारा अनुभव बहुत अच्छा रहा है, मेरे कहाल से प्रेस को भी हमने अच्छा अनुभव कराया है, क्योंके आपने जो चीज मांगी, हमने सब दी ये, information. Yes, बोलिये आप. Sorry. वो सुझाव देने हमारे इंटरनले, हम देंगे हम पार्टी को सुझाव. Hang on, please, listen. Wait a minute. May I request my friend on the right side, please. Please listen to others as well. You have already asked the question. Allow others to ask as well. Wait a minute. Wait a minute. I am coming to you. Wait a minute. It depends on the president and the plenary session of the Congress Party. When the plenary meet, if you decide to have an election of the CWC, then there will be elections. But the president has to take a call of the CWC as well as the CEC. But I am not in a position to comment it today. Yes. Yes. I tell you, I just, in Bharat Jodo Yatra, there were 50 people who voted. In AICC, 87 people voted. There were 87 here. Total number is 9,915 and 9,497, which is around 95, you know, 9,500. There people have, I mean, the delegates had voted for, which comes to around 95% and so on. These are provisional details. We will correct it. These are provisional details. These are provisional details. 100%. 100%. Yes. Yes. Why are you asking? I can't hear you. I'm sorry. Please, please. Sir, you are much more, I mean, what have you asked? You are more than us. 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 Sir, you are more than us. Sir, this is a matter of time. Sir, you are a matter of time. You are a matter of time. I am not. I am not. I am not. I am not. You are a matter of time. I am not. You are a matter of time. Look, Congress President, he came, everyone has seen, and he has done his own matter. And, from outside, someone has told me, that the media is like this. This is the time that I was waiting for. So, that is a deal. Okay? I am not. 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 I am. I am not. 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 It is okay. Thank you very much.